पहला प्रवचन, ध्यान केंडर की भूमिका, मेरे प्रिय आत्मन, अनंद की पुकार कुछ बहुत जरूरी बातों पर विचार करने को हम यहां एकठा हुए हैं। जितनी सामर्थे और शक्ती है उतना कहता हूँ। लेकिन जैसे जैसे मुझे ग्यात हुआ और सैकरों लोगों के संपर्क में आने का मौका मिला, तो मुझे यह दिखाई परना शुरू हुआ कि मेरी सीमाए हैं, और मैं कितना ही चाहूं तो भी उन सारे लोगों तक अपनी बा पुराने सारे मूल्यों का आदर और सम्मान विलीन हो गया है। नए किसी मूल्य की कोई स्थापना नहीं हो सकी है। आदमी बिलकुल ऐसे खड़ा है जैसे उसे पता ही नहों वह कहां जाए और क्या करे। ऐसी स्थिती में स्वाभाविक है कि मनुष्य का मन बहुत अशांत बहुत पीलित, बहुत दुखी हो जाए। एक एक आदमी के पास इतना दुख है कि काश हम उसे खोल कर देख सके उसके हृदय कुप तो हम धबड़ा जाएंगे। जितने लोगों से मेरा संपर्ग बड़ा उतना ही महरान हुआ। आदमी जैसा उपर से दिखाए पड़ता ह उससे ठीक उल्टा उसके भीतर है। उसकी मुस्कुराहटे जूटी हैं, उसकी खुशी जूटी हैं, उसके मनोरंजन जूटे हैं और उसके भीतर बहुत गहरा नरक, बहुत अंधेरा, बहुत दुख और पीला भरी है। इस पीला को, इस दुख को मिटाने के रास्ते हैं, इससे मुक्त हुआ जा सकता है. आदमी का जीवन एक स्वर्ग की शांती का और संगीत का जीवन बन सकता है. और जब से मुझे ऐसा लगना शुरू हुआ, तो ऐसा प्रतीत हुआ कि जो बात मनुष्य के जीवन को शांती की दिशा में ले जा सकती है. अगर उसे हम उन लोगों तक नहीं पहुँचा देते जिन्हें उसकी जरूरत है तो हम एक तरह के अपराधी हैं हम भी जाने अंजाने कोई पाप कर रहे हैं मुझे लगने लगा कि अधिक्तम लोगों तक कोई बात उनके जीवन को बदल सकती हो तो उसे पहुचा देना जरूरी है लेकिन मेरी सीमाय है, मेरी सामर्थ्य है, मेरी शक्ती है उसके बाहर वह नहीं किया जा सकता मैं अकेला जितना दोड सकता हूँ, जितने लोगों तक पहुँच सकता हूँ वे चाहे कितने ही अधिक हो, फिर भी इस व्रिहत जीवन और समाज को और इसके गहरे दुखों को देखते हुए उनका कोई भी परिमान नहीं है एक समुद्र के किनारे हम छोटा मोटा रंग भोल दें कोई एकाद छोटी मोटी लहर रंगीन हो जाए, इस समुद्र के जीवन में कोई फर्क नहीं पढ़ सकता है और बड़ा मजा यह है कि वह एक छोटी सी जो लहर थोड़ी सी रंगीन भी हो जाएगी वह भी उस बड़े समुद्र में थोड़ी देर में खो जाने को है, उसका रंग भी खो जाने को है तो कैसे जीवन के इस बड़े सागर में दूर दूर तक शांती के रंग फेके जा सके, उस संबंध में ही विचार करने को हम यहां इकठे हुए हैं इसके साथ ही यह भी मुझे दिखाई पड़ता है कि जो आदमी केवल अपनी ही शांती में उत्सुक हो जाता है, वहाँ आदमी कभी पूरे अर्थों में शांत नहीं हो सकता है क्योंकि अशांत होने का एक कारण ये भी है केवल अपने आपने ही उत्सुक होना मात्र अपने में ही उत्सुक होना, सिल्फ सेंटेड होना भी अशांती के बुनियादी कारणों में से एक है जो आदमी सिर्फ खुद में ही उत्सुक हो जाता है, सिर्फ स्वयम में ही उत्सुक हो जाता है और चारों तरफ से आँख बंद कर लेना चाहता है वह आदमी वैसा ही है जैसे कोई एक आदमी एक खुबसूरत सुन्दर घर बनाए और इसकी फिकर ही न करे कि उसके घर के चारो तरफ गंदगी के धेर लगे हो हैं, वह अपने घर में एक बगया लगा ले और इसकी फिकर ही न करे कि चारो तरफ दुरगंद इकठी हो गई उसकी बगया, उसके फूल, उसकी सुगंध बहुत काम नहीं आएंगे अगर चारो तरफ का सारा पढ़ोस गंदा है, तो वह गंदगी उसके घर प्रवेश करेगी, उसके फूलों की सुगंध को भी दुबा देगी, मनुश्य को ना केवल अपने में, बलकि अपने पढ़ो ये पर्याप नहीं है, हमारे चारो तरफ जो जीवन है, जिससे हम इंतर संबंधित हैं, जिससे हम जुड़े हैं, उस जीवन में भी शांती की कोई हवाय पहुँच सकें, इसके लिए भी हमारी उत्सुकता जरूरी है, और जो व्यक्ति अपने चारो तरफ के जीवन को भी शांती की दिशा में ले जाने के लिए प्यासा हो जाएगा, वह पाएगा कि चाहे वह दूसरों को शांत कर पाया हो या न कर पाया हो, लेकिन दूसरों को शांत करने के महत्वपूर्ण प्रयास में वह स्वयम जरूर ही शांत हुआ है, बुद्ध के जीवन में उलेक है, श करते हैं मोक्ष की तरफ बुद्ध ने कहा मेरे पीछे बहुत लोग हैं जब तक वे भी मोक्ष में प्रविष्ट नहीं हो जाते तब तक मैं अकेला मोक्ष में प्रविष्ट हो जाओं इतना कठोर इतना क्रूर इतना हिंसक मैं नहीं हूं मैं रुकूंगा प्रतीक्षा करूं बहुत लोग हैं। मेरा शांत मन तो यही कहता है कि मैं आंतिम आदमी ही होऊंगा मोक्ष में प्रविश्च करने वाला पहले सारे लोग प्रविश्च हो जाएं। अब मोक्ष फीके हो गए, वह मोक्ष में पहुची गया, जिसके हृदय में ऐसा करुना का भाव उठा हो। शांत केवल वे ही हो पाते हैं जिनके जीवन में चारो तरफ शांती पहुचाने की प्रवल प्रेरना काम करने लगती है। ये भी मेरे ख्याल में आता है कि जो मित्र इस दिशा में उत्सुक हुए हैं वे केवल अपने में ही उत्सुक न हो और सब में भी उत्सुक हो जाएं। उनकी ये उत्सुकता दूसरों के लिए हितकर होगी ही, ना भी हुई तो भी उनके स्वयम के लिए बहुत अर्थपुन होगी, बहुत बहुत गहरे शांती में औ इस बात के संबंध में विचार करने के लिए हम इकठे हुए हैं कि मैं आपसे ये कह सकूँ कि किन रास्तों से अधिक्तम लोगों तक प्रेम की शांती की और करुणा की बात पहुंचाए जा सकती है। इस भाती सब तक कोई बात पहुंचा देनी है बिना संब्रथन के, बिना संप्रदाय के, बिना आर्गनाइजेशन के, बिना किसी केंदरित शक्ती को बनाए हुए। और इसलिए बहुत विचार करने की जरूरत है। अगर एक संप्रदाय बनाना हो तो बहुत विचार करने की जरूरत नहीं रह जाती। अगर एक संदठन खड़ा करना हो तो कोई बहुत विचार करने की जरूरत नहीं रह जाती। दुनिया में संदठन बनाने के नियम सबको पता है, संप्रदाय खड़े करने की तरकीवे सबको पता है। हजारों संप्रदाय खड़े हो चुके हैं। उन संप्रदायों में एक संप्रदाय खड़ा नहीं कर देना है। इसलिए बहुत विचार करने की जरूरत है कि संप्रदाय भी खड़ा ना हो, कोई संगठन भी खड़ा ना हो, और जो बात हमें प्रीतिकर लगे, आनंद पुर्ण लगे, उस बात को हम सब तक पहुचा भी सकें। प्रोपगेंडिस्ट भी हम ना हो और प्रचार भी हम कर सकें। इसलिए बहुत डेलिकेट, बहुत महीन और बहुत सूक्षमता से विचार करने की जरूरत है। ये ध्यान रखना अत्यंत जरूरी है। तो कैसे यह बात बिना प्रचार के प्रचार हो सकें, बिना संप्रदाय के, बिना संगठन के अधिक्तम लोगों तक, जो जरूरी है वह खबर, वह सूचना, वह संदेश उन तक पहुचाया जा सकें। इस संबंध में विचार करने क यहां आपको आमंत्रित किया है। समूव का मतलब होता है, प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्र है वहां, अपनी आजादी से आया है और अपनी आजादी से अलग हो सकता है। अपना एक जल होता है, एक हायरेरकी होती है, नीचे से उपर तक सिलिया और पद होते हैं। और फिर उनके साथ आए हुई पॉलिटिक्स होती है, राजनीती होती है। क्योंकि जहां पद है वहां राजनीती आनी अनिवार्य है। जो पदू पर होते हैं वे भाय भीत हो जाते हैं कि उन्हें कोई पदू से अलग न कर दे। जो पद पर नहीं होते वे उत्सुक होते हैं कि हम पद पर कैसे पहुँच जाएं। तो एक अपना उपद्रव है संगठन का। हमें एक मित्रों का समूह बनाना है, कोई संगठन नहीं बनाना है। समूह में प्रत्येक व्यक्ति बराबर है, समान मूल्य का है, कोई पदाधिकारी नहीं है, कोई आदरित नहीं है, कोई नीचा नहीं है, कोई उचा नहीं है और प्रत्येक व्यक्ति सिर्फ अपने प्रेम के कारण वहां आया है प्रेम के अतिरिक्त उसके उपर न कोई आदेश है जिन्हें उसे मानना है, न कोई प्रतिग्याए है जिन्हें उसे पूरी करना है, न कोई व्रतनियम है जिनके अंतरगत उसे बंधना है सिर्फ उसके प्रेम और उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता से सम्मिलित हुआ है वह और जिस क्षंड चाहे उसी क्षंड अलग हो जा सकता है और जब वह सम्मिलित भी है तब भी किसी एक डॉग्मा, किसी एक सिध्धान्ट से बंधा हुआ नहीं है तब भी वह स्वतंत्र है भिन मत रखने को, अपना विचार रखने को, अपने विचार को मानने को, अपनी बुद्धी का अनुसरंग करने को वह किसी का अनुयाय होकर वहां नहीं है तो मित्रों का एक समूह जीवन जागृती केंडर बन सके, इस दिशा में सोचना है वह निश्चित ही मित्रों की समूह बनाने के नियम अलग होते हैं, संगठन बनाने के नियम अलग होते हैं मित्रों का समूह एक बिलकुल ही जिसको हम कहें आराजक, अनारकिक संस्था होती है संगठन एक सुव्यवस्थित बंदी हुई नियमों से, सिध्धान्तों से, कानुनों से बंदी हुई व्यवस्था होती है मेरी कोई मरजी कोई कानुनों में बहुत नियमों में, सिध्धान्तों में बांधने की नहीं है क्योंकि उन्ही सब के खिलाफ मैं लड़ रहा हूँ उन्ही सब के तो संगठन सारी दुनिया में खड़े हुए है हम एक और संगठन वैसा खड़ा कर दें निश्चेती संगठन में ज़्यादा एफिशेस ही होती है ज़्यादा कुशलता होती है उतनी समूव में कुशलता नहीं हो सकती लेकिन कुशलता के मूले पर स्वतंत्रता खोना बहुत कीमती सोदा करना है लोकतंत्र उतना कुशल नहीं होता जितनी तानाशा ही होती है लेकिन कुशलता को खोया जा सकता है स्वतंत्रता को नहीं खोया जा सकता है मित्रों के समूव का अर्थ है कि यह स्वतंत्र व्यक्तियों का मिलन है उनकी स्वेचा से इसमें यदि कोई छोटे मोटे कानून और व्यवस्थाय होंगी तो वे भी व्यक्तियों से नीचे होंगी उनके उपर नहीं हो सकती है वे कामचलाव होंगी, वे हमारा लक्ष नहीं हो सकती है हम उन्हें किसी भीक्षन तोड़ने के लिए हमेशा स्वतंत्र है वे किसी भीक्षन हमें तोड़ने में समर्थ नहीं हो सकती है वे कानून भी होंगे तो वे हमारे लिए होंगे हम कानून के लिए नहीं हो सकते हैं, ये ध्यान में रख लेना जरूरी है अब मित्र सोचते हैं कोई विधान हो, निश्चित ही कोई विधान होना चाहिए लेकिन जैसे विधान होते हैं संगठनों के वैसे नहीं ये ध्यान में रखकर ही विधान होना चाहिए कि वह मित्रों के एक समूर का विधान है जो अत्यंत काम चलाओ है उसका उप्योग है इसलिए उसको बना लिया है लेकिन उससे बंधने का कोई हमारा आगरह नहीं है उसे हम किसी भीक्षन फेक सकते हैं और जला सकते हैं और विधान चाहे कितना भी कीमती हो उस विधान से हमारा एक-एक मित्र ज्यादा कीमती है ये ध्यान में होना जरूरी है क्योंकि इन्हीं मित्रों के लिए वह विधान बनाया गया है उस विधान के लिए ये मित्र इकठ्ये नहीं किये गए है इसलिए एक एक व्यक्ति का मूल्य और एक एक व्यक्ति की गरिमा शेश रह सके ऐसा एक समूव खड़ा करना है निश्चिती जितने अधिक व्यक्ति होंगे उतने भिन चित उतने भिन विचार उतने भिन उनके सोचने समझने के धंध होंगे जितना बड़ा समूव होगा मित्रों का उतनी ही विभिन्नता स्वाभाविक है इसलिए एक रूपता पैदा, करने की बहुत चेश्टा हमें नहीं करनी चाहिए अन्यता फिर संधठन खड़ा होना शुरू हो जाता है और एक रूपता की जितनी हम कोशिश करते हैं उतना ही व्यक्तित्वप उसकी गरिमा, उसकी स्वतंत्रता, सब नाश्ट होनी शुरू हो जाती है एक रूपता की बहुत चिंता नहीं, बलकि सब मित्रों के प्रती सम्मान, उनके भिन विचारों के प्रती भी क्योंकि मेरी सारी द्रिष्टी यही है कि सारे मुल्क में स्वतंत चिंतन पैदा हो सके तो स्वतंत चिंतन जो लोग पैदा करना चाहते हैं अगर वे भीतर ही परतंत चिंतन से बंध जाएंगे तो खत्रा होगा इसलिए मेरे प्रती भी इस मित्रों के समूव की कोई श्रद्धा नहीं होनी चाहिए मेरे प्रती भी कोई श्रद्धा का भाव नहीं होना चाहिए मेरे प्रती भी विचार का और विवेक का भाव होना चाहिए मैं जो कहता हूँ, वह ठीक लगता हो, प्रीतिकर मालूम होता हो, उप्योगी मालूम होता हो, तो उसे लोगों तक पहुचा देना है मैं कहता हूँ इसलिए पहुचा देना है, ऐसी भूल में नहीं पर जाना चाहिए व्यक्ति के केंद्र पर भी मित्रों का समूह निर्भर नहीं होना चाहिए कि एक व्यक्ति पूजा का केंद्र बन जाए, मैं या कोई भी दूसरा ना हमारी कोई पूजा है, ना हम किसी के अन्याई है, ना हमारा कोई नेता है हमें तो सामुहिक रूप से एक विचार, एक संदेश प्रीतिकर लगता है ऐसा लगता है कि अधिक्तम लोगों तक पहुँच जाए तो उनका मंगल होगा इसलिए हम मित्र इकठे हुए हैं और उसको पहुचा देना चाहते हैं तो पहली बात यह है कि संदेशन के संबंध में थोड़ा विचार करेंगे संदेशन हमें नहीं बनाना है, एक मित्रों का समूह भर बनाना है और इन दोनों के बीच जो बारीक भेद है, वह समझने की कोशिश करेंगे और हर एक मित्र का ये कर्तव्य होगा कि वह संदठन बनने से बचा सके इस संस्था को यह मेरे अकेले के हाथ में नहीं है, मैं कह सकता हूँ लेकिन यह मेरे अकेले के हाथ में नहीं है और बहुत सजग हम न रहे तो ये खत्रा है कि यह संदठन बन जाए बहुत सजग रहने की जरूरत है और बहुत होश से प्रयोग करने की जरूरत है कि यह संगठन न बन जाए संप्रदाय बनने के कुछ अंजाने रास्ते होते हैं पता भी नहीं चलता और वह बनना शुरू हो जाता है तो उस पर ध्यान रखने की जरूरत है और पूर्व से हम सचेत रहे तो शायद हम वैसी व्यवस्था कर सके कि वह न बन पाए एक तो यह विकल्प है दूसरा विकल्प यह है कि इस बात से अगर हम डर जाए कि संगठन न बन जाए संप्रदाय न बन जाए इसलिए कुछ करना ही नहीं है तो दूसरा खत्रा शुरू हो जाता है फिर कुछ करना नहीं है तो जो बात पहुचानी है उससे पहुचाना असंभव है तब फिर वह मेरे अकेले कंधों पर रह जाती है बात की मैं जितना दोड़ सकूँ उतना लोगों तक पहुचा दूँ वह मैं करता रहूंगा उससे कोई फर्क नहीं पढ़ता है लेकिन वही बात बहुत लोगों तक पहुच सकती है जितने आधिक मित्रों का सहयोग होगा उतने दूर तक पहुच सकती है उतनी सरलता से पहुच सकती है और आज इतनी सुविधाय उपलब्ध की हैं विग्यानने समाज की प्रगतिने की हम ना समझ होंगे की उनका उप्योग न कर सकें हम गलती में होंगे अगर उनका उप्योग न कर सकें अब जैसे मैं यहां बोल रहा हूँ माइक हम न लगाए तो भी काम चलेगा मैं बोलूंगा तो भी शायद आप तक बात पहुँचेगी लेकिन शायद इतने ठीक से नहीं पहुँच पाएगी अब ही थोड़े हैं तो पहुँच भी जाए, होगी तो नहीं पहुँच पाएगी माईक का हम उप्योग कर रहे हैं तो वो दूर तक पहुँच रही है जादा भीर आज तो इतने साधन उपलब्ध हुए है कि उन सब का उप्योग किया जाए तो एक व्यक्ती जीवन में उतना काम कर सकता है जितना बुद्ध या महावीर 25 जीवन में भी करना चाहते तो नहीं कर सकते थे बुद्ध और महावीर की मजबूरी थी जो उनके पास उपलब्ध थे साधन उनका उप्योग करके जितना उन्होंने श्रम किया वह बहुत है चार सो साल जीए और बेना साधन के मेहनत करे तो भी नहीं कर पाएगा तो उन सारे साधनों का हम उप्योग कर सके इसके लिए विचार करना जरूरी है यह मेरे अकेले के वश की बात नहीं है उसके लिए बहुत मित्रों की जरूरत है बहुत प्रकार के मित्रों की जरूरत ह कोई श्रम कर सकता है, कोई बुद्धी से विचार कर सकता है, कोई धन की व्यवस्था कर सकता है, कोई और तरह के जो जिसकी सूज, जो जिसका व्यक्तित्व हो उस तरह से सहयोगी हो सकता है ये भी ध्यान में रखना जरूरी है कि यह मित्रों का वर्ग जितना बड़ा हो उतना अच्छा है क्योंकि उतने ही अधिक तरह के भिन तरह के लोग आएंगे और भिन तरह का अनुदान, डान कर सकेंगे भिन तरह की सेवाएं, भिन तरह का उनका सहयोग और काम को ज्यादा सम्रिध बना सकेंगे अक्सर यह होता है कि मित्रों की सीमायत है हो जाती है अपरेचित लोगों से एक भय होता है मन में, स्ट्रेंजर से थोड़ा भय होता है कि पता नहीं ये क्या गरबड करेगा भीतर आने पर तो आमतोर से यह हो जाता है कि 10-25 मित्र जब कहीं इकटे हो जाते हैं तो वे एक घेरा बना लेते हैं और फिर नए लोगों को भीतर आने में उनको थोड़ा डर होने लगता है ये डर होता है कि कहीं ये नया आदमी कोई गरबड न कर दे ये डर तो स्वाभाविक है ये कामना और भावना भी अच्छी है कि नया आदमी कोई गरबड न कर दे लेकिन एक नए आदमी से 25 पुराने आदमियों का डरना बड़ी कमजोरी की बात है सोचना ये चाहिए कि एक नए आदमी को हम 25 बदलने की कोशिश करेंगे या एक नए आदमी हम 25 को बदल देगा और अगर हम 25 इतने कमजोर हैं कि एक नया आदमी बदल देगा तो बदल ही देना चाहिए इसमें हर्ज भी क्या है इसमें बुराई भी क्या है हमेशा ये होता है कि जब भी कोई वर्ग इकठे होने शुरू होते हैं तो एक दाइरा बन जाता है फिर उस दाइरे के बाहर के आदमी और उनके बीच में एक फासला हो जाता है अंजाने होता है कोई जानकर यह नहीं करता है ये मन के स्वाभाविक नियम है अगर आप किसी अजनबी गाव में चले जाए और आपके साथ 2-4 मित्र वहां हो तो शायद आप उस अजनबी गाव में मित्र ही नहीं बनाएंगे वह 2-4 मित्र के घेरे में ही आप घेरे रह जाएंगे और उससे बाहर नहीं निकलेंगे मजबूरी आ जाए कि आप अकेले पड़ जाए तो बात दूसरी है शायद आपको मित्र बनाना पड़े नहीं तो आप मित्र नहीं बनाएंगे